दोस्तों, पाकिस्तान का एक ऐसा क्रिकेटर जिसने अंदरून सिंध के छोटे से शहर लड़काना में आंख खोली। सफेद पोशी ऐसी थी कि पहनने के लिए जूते तक भी नहीं थे और गरीबी का ये आलम था कि बामुश्किल दो वक्त की रोटी ही मिलती थी। इस क्रिकेटर का बाप एक छोटा किसान था और इसके वालिद को क्रिकेट से बहुत ज्यादा चिढ़ थी। जब वो इसे क्रिकेट खेलते हुए देखता तो इसे ये तलकीन करता कि बेटा, इस काम में कुछ नहीं रखा, ऐसा काम करो जिसकी वजह से हमारा इस इलाके में नाम हो। लेकिन क्रिकेट का जुनून इसके खून में रच गया था और इस क्रिकेटर का नाम shahnawaz dhani है। शाहनवाज ने एक छोटे से जिम्मेदार घराने में अपनी आंख खोली। shahnawaz dhani बचपन से ही अपने बाप के साथ खेतों में काम किया करता था, लेकिन इसके बाप के अनुसार इसके अंदर एक बुरी आदत भी थी। ये अक्सर फारिग औकात में शाम को अपने दोस्तों के साथ क्रिकेट खेलने के लिए निकल पड़ता। और दोस्तों, shahnawaz dhani का घराना शहर की रोशनियों से मीलों दूर एक मकामी गोट में आबाद था और इनके घर एक ब्लैक एंड व्हाइट टीवी भी नहीं थी। लेकिन हार ना मानते हुए shahnawaz dhani ने अपनी पढ़ाई और फारिग औकात में क्रिकेट को जारी रखा। एक इंटरव्यू में shahnawaz dhani का कहना था कि अंडर 19 ट्रायल्स देने के लिए जब वो स्टेडियम में पहुंचे तो इनके पास पहनने के लिए जूता तक नहीं था और इसीलिए मुझे अपने एक दोस्त से जूता मांगकर अपना गुजारा करना पड़ा। दोस्तों, shahnawaz dhani का ये ख्वाब था वो एक अटैकिंग बॉलर बने और shahnawaz dhani को ये बात बाखूबी पता थी कि जो लोग तन्हा चलते हैं एक दिन उन्हीं लोगों के पीछे ही काफिले होते हैं। और बिला आखिर 22 साल इस क्रिकेटर shahnawaz dhani ने लाड़काना की सख्त गर्मियों को बर्दाश्त करते हुए लाहौर पहुंचे और 25 नवंबर 2019 को अपना फर्स्ट क्लास डेब्यू दिया और सिंध की तरफ से खेलते हुए कैदी आजम ट्रॉफी में भी शिरकत की। और दोस्तों, 2019-2020 की कैदी आजम ट्रॉफी में shahnawaz dhani ने अपनी बेहतरीन बॉलिंग से मुखालिफ टीम के बैट्समैन को नाकों चने चबाने पर मजबूर कर दिया। एक तरफ shahnawaz dhani का क्रिकेटर बनने का ख्वाब पूरा होता जा रहा था और दूसरी तरफ इनके वालिद ये चाहते थे कि शाहनवाज एक गवर्नमेंट सर्वेंट बने और इसीलिए shahnawaz dhani ने बी कॉम की डिग्री भी हासिल कर ली। सालों मेहनत और क्रिकेट से लगन रखने की वजह से बिला आखिर पीएसएल की टीम मुल्तान सुल्तान ने shahnawaz dhani का डेब्यू करवाया और ये दिन 23 फरवरी था जिस दिन इस गुमनाम लड़के ने अपना डेब्यू दिया और ये दिन इसके लिए बहुत बड़ा दिन था। दोस्तों, लेकिन अफसोस की बात यह है कि जब shahnawaz dhani ने इतनी मेहनतों के बाद पीएसएल में कदम रखा तो इनको इनकी शक्लो सूरत की वजह से लोगों की तरफ से बहुत ज्यादा तनकीद का सामना करना पड़ा। लेकिन shahnawaz dhani का दिल भी खालिस और पाकीज़ा था। वो जानता था कि इज्जत देने वाली जात अल्लाह पाक की है और इन्होंने लोगों के घटिया तासुरात को नजरअंदाज करके अपनी मेहनत जारी रखी और पीएसएल 2021 में एक बेहतरीन बॉलर के तौर पर उभरे। दोस्तों, पीएसएल में इनकी इतनी ज्यादा तेज और हैरान कुन बॉलिंग को देखते हुए इनको इंटरनेशनल टीम में शामिल कर दिया गया और इन्होंने बहुत सारे इंटरनेशनल मैचेस भी खेले। और अब shahnawaz dhani क्रिकेट का एक स्टार बन चुका है और अपना नाम बनाकर इसने ये बात साबित कर दी है कि अगर आप एक मकसद के लिए चलेंगे और इसके लिए डट जाएंगे तो वो चीज आपको मिलकर ही रहेगी। और अब ये एक गुमनाम लड़का लाड़काना की शान बन गया है। दोस्तों, shahnawaz dhani की ये इंटरेस्टिंग स्टोरी आपको कैसी लगी? आपने इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके हमें ये लाजमी बताना है और अपनी राय का इजहार हमें कमेंट बॉक्स में भी लाजमी देना है।